स्वागत है आपका हमारे YouTube channel talentawakener पे। मैं हूं आपका दोस्त वरुण सिंह।
और मैं Dr. Aditya.
दोस्तों, हमने अपने पिछले वीडियो में बात करी थी पेट के बारे में, जहां हमने जाना था कि पेट बेसिकली क्या है, उसको कौन सा बॉडी कंडक्ट करता है और पेट का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। हमने अपने पिछले वीडियो में ये भी बोला था कि जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा वो होगा पेट के एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे, बट उससे पहले मैं स्वागत करना चाहूँगा अपने एक्सपर्ट का, जो Dr. Aditya हैं। Dr. Aditya, स्वागत है आपका talentawakener के मंच पे।
धन्यवाद वरुण जी।
हमने अपने पिछले वीडियो में पेट के रिगार्डिंग बात किया था, आज हम उसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं और पेट के एग्जाम पैटर्न के बारे में हम जानेंगे। सो प्लीज़ हमारे व्यूअर्स को गाइड करें कि पेट का एग्जाम पैटर्न क्या है।
जी वरुण जी, <clears throat> देखिए पिछले वीडियो में भी हमने आपको बताया था कि जो पैट का एग्ज़ाम है उसमें टोटल 100 क्वेश्चन होते हैं और ये टोटल मार्क्स 100 का ही होता है, यानी पर्टिकुलर एक क्वेश्चन एक नंबर का।
ओके।
उसके बाद हमने टाइम ड्यूरेशन की बात की थी। जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो 2 घंटे का होता है, यानी कि 120 मिनट, यानी 100 क्वेश्चन के लिए आपको पूरे 120 मिनट मिलेंगे, जो एक सफिशिएंट टाइम है। और नेगेटिव मार्किंग 1/4, ये हमने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था और इसमें भी हमने। और उसके बाद क्योंकि एक प्री लेवल का एग्ज़ाम है, जो इसका एग्जाम क्वेश्चन का पैटर्न रहेगा वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का पैटर्न रहेगा। उसके बाद <clears throat> इसके जो कुछ टॉपिक्स हैं, 14-15 टॉपिक्स हैं, उसमें हमने इन टॉपिक्स को 2 कैटेगरी में कैटेगराइज किया है। वो इसलिए कैटेगराइज किया है क्योंकि कुछ टॉपिक्स से 5 क्वेश्चन आने हैं और कुछ टॉपिक्स से 10 क्वेश्चन आने हैं। तो हमने कुछ टॉपिक्स जो उससे 5 क्वेश्चन आने हैं उनको एक कैटेगरी में रखा है और जिनसे 10 क्वेश्चन आने हैं उनको एक कैटेगरी में रखा है। तो अब हम टॉपिक्स के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। देखिए, सबसे पहले जो टॉपिक है वो है इंडियन हिस्ट्री। जैसे कि पता ही है कि इंडियन हिस्ट्री जो है 3 भागों में बटी हुई है, एंसाइंट, मडाइवल और मॉडर्न। ठीक है, और इस भाग से आपके 5 क्वेश्चन आने हैं। इसके जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है इंडियन नेशनल मूवमेंट, जो मॉडर्न हिस्ट्री का ही एक पार्ट है। मूलतः जो है पर्टिकुलर एक स्वतंत्रता संग्राम, जो भारत का फ्रीडम मूवमेंट था, उससे रिलेटेड इसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इससे रिलेटेड भी 5 क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद ज्योग्राफी आता है। ज्योग्राफी के भी 2 पार्ट होते हैं, एक वर्ल्ड ज्योग्राफी, एक इंडियन ज्योग्राफी। और इससे रिलेटेड भी 5 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन इसमें इंडियन ज्योग्राफी का जो वेटेज है वो ज़्यादा रहता है। इंडियन ज्योग्राफी से क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा है। इसके बाद है इंडियन इकोनॉमी, भारत की अर्थव्यवस्था से संबंधित जो प्रश्न आएंगे वो भी 5 ही आएंगे। इसके बाद इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारत के संविधान और राज्य व्यवस्था से संबंधित भी 5 प्रश्न आएंगे। जनरल जनरल साइंस आप समझ सामान्य विज्ञान, जिसमें बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, EVS, ठीक है, और इसमें जो है बायोलॉजी का जो वेटेज है वो ज़्यादा रहता है। इससे रिलेटेड भी 5 ही प्रश्न आएंगे। एलिमेंट्री अर्थमेटिक यानी प्राथमिक अंकगणित, और प्राथमिक अंकगणित यानी कि सामान्य गणित, जैसे कि परसेंटेज, डेसिमल, दशमलव, भिन्न, फ्रैक्शन और औसत, इनसे रिलेटेड इस सवाल पूछे जाते हैं। जनरल हिंदी वही व्याकरण, व्याकरण के साथ साथ हिंदी की वोकेबलरी जैसे विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, अनेकार्थी शब्द, समानार्थक शब्द, इससे रिलेटेड इसमें 5 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जनरल इंग्लिश में सेम ऐसे ही ग्रामर से रिलेटेड और वोकैब से रिलेटेड 5 क्वेश्चन। और रीजनिंग वही वर्बल एंड नॉन वर्बल किसी भी पोर्शन से आ सकता है, इससे रिलेटेड भी 5 क्वेश्चन। और इस ये जो पर्टिकुलर पूरा पोर्शन है इससे प्रत्येक टॉपिक से 5 क्वेश्चन रहेंगे और 5 ही नंबर के रहेंगे। इसके बाद हम अपना दूसरा टॉप जो हमारा दूसरी कैटेगरी में हमने कैटेगराइज किया है, ये वो टॉपिक्स हैं जिनसे 10 क्वेश्चन आएंगे। जैसे कि पहला टॉपिक है इसमें करंट अफेयर। करंट अफेयर यानी कि आज हमारे आसपास पिछले 6 महीने से 1 साल के भीतर जो भी घटना घटित हो रही है उसके बारे में जानकारी, उससे रिलेटेड आपको 10 क्वेश्चन आएंगे। जनरल अवेयरनेस, देखिए जनरल अवेयरनेस के ही ऊपर जो ऊपर वाली कैटेगरी में ये पार्ट भी जनरल अवेयरनेस में ही आता है, लेकिन कुछ थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा <clears throat> भी इसमें पूछा जा सकता है, ठीक है। तो जब आप ऊपर पोर्शन की आप तैयारी कर लेंगे तो जनरल अवेयरनेस की तैयारी अपने आप ही कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद आता है एक हिंदी पैसेज। हिंदी पैसेज का मतलब एक आपको पर्टिकुलर पैसेज दिया जाएगा जिससे रिलेटेड आपसे 4 या 5 प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रत्येक प्रश्न 1 नंबर का रहेगा, तो इससे भी 10 ही नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। इसके बाद आता है graph interpretation analysis and table interpretation analysis. ये जो है पर्टिकुलर एक पोर्शन टॉपिक होता है मैथ में डाटा इंटरप्रिटेशन, उसी का भाग है। इसमें ग्राफिकल आपको डायग्राम दिया जाएगा, डायग्राम को रिलेटेड करके इससे कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे और इसमें टेबुलर डाटा दिया जाएगा, टेबुलर फॉर्म से आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। इन सब से भी आपसे 10-10 प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इस प्रकार से आपको मैंने पूरा का पूरा एक पैटर्न जो एग्ज़ाम का है, कैसे क्वेश्चन आने हैं, कितने नंबर में आने हैं, तो <clears throat> इसलिए मैंने आपको बताया। जी Varun ji,
Okay, so viewers, अभी Dr. Aditya ने हमें एग्ज़ाम पैटर्न को और उसको दो भागों में विभाजित करके उसको व्यू पॉइंट शेयर किया और बहुत सिंप्लीफाई कर दिया इस सिनेरियो को हमें। सो Dr. Aditya, इस बात के लिए आपको अप्रिशिएट करूंगा कि आपने इस चीज़ को बहुत सिंप्लीफाई किया हमारे व्यूअर्स के लिए।
thank you Varun ji.
कोई और स्पेशल गाइडलाइन आप हमारे व्यूअर्स को देना चाहेंगे जो उनके इस एग्ज़ाम की तैयारी के वक्त उनको और बेहतर तरीके से हेल्प करे?
देखिए, हमने यहाँ पे जो टॉपिक्स हैं उनको दो कैटेगराइज में कैटेगराइज किया है।
इसमें हम आप देखिए ये जो ऊपर वाली कैटेगरी है ये पर्टिकुलर 5 क्वेश्चंस 5 नंबर में आने हैं, और जो नीचे वाले टॉपिक्स है इनमें 10 नंबर से 10 क्वेश्चन आने हैं। और ये पोर्शन भी छोटा है, ये पोर्शन भी बड़ा है। आप यहाँ पे देखेंगे कि जो इंडियन हिस्ट्री है, इंडियन हिस्ट्री एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, वास्ट इसका सब्जेक्ट है। आप देखेंगे कि इसमें हमें इस 5 क्वेश्चन के लिए हमें पूरी मेडाइवल, पूरी एंसेंट, पूरी मॉडर्न हिस्ट्री पढ़नी पड़ेगी। ज्योग्राफी में weightage Indian history, Indian geography का ज़्यादा रहता है, लेकिन हमें पढ़ना वर्ल्ड हिस्ट्री, वर्ल्ड ज्योग्राफी भी पड़ेगा, इंडियन ज्योग्राफी भी पड़ेगा, लेकिन क्वेश्चन 5 ही आएंगे। तो मैं जो भी हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं उनको मैं ये कहना चाहूँगा कि पहले आप इस पोर्शन पे काम करें। इस पोर्शन पे काम करने का एक तो आसान पोर्शन है, करंट अफेयर है हाल फिलहाल जो चल रहा है, जनरल अवेयरनेस, हिंदी और ग्राफिकल डाटा इंटरप्रिटेशन। इस पर अगर आप पहले वर्क करें, क्योंकि इससे एक तो ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, ज़्यादा नंबर के आएंगे, और इससे आप एग्ज़ाम को क्रैक करने के ज़्यादा करीब पहुंच पाएंगे कम समय में। उसके बाद जब आपका ये पोर्शन तैयार हो जाए उसके बाद आप ऊपर वाले कैटेगरी में आए। छोड़ना आपको कोई पोर्शन नहीं है, पढ़ना आपको सभी कुछ है, ठीक है, लेकिन इस पोर्शन को आप पहले कंप्लीट करें, उसके बाद आप ऊपर आएँ। फिर इन टॉपिक्स में आप देखें कि आपको किस टॉपिक में आप कंफर्ट फील करते हैं, उस टॉपिक से आप शुरू करें और धीरे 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 लगभग सभी टॉपिक आपको पढ़ना है, छोड़ना कुछ नहीं है। जी वरुण जी।
Okay, so viewers, doctor Aditya ने हमें एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बताया, इवन अपनी स्पेशल गाइडलाइन भी हमें दी। सो हम हमेशा अपने वीडियो को जब एंड करते हैं डॉक्टर आदित्य, तो एक स्टोरी से रिलेट करते हुए करते हैं। आज का ये जो हमारा कहानी है इसके बारे में हम बात करेंगे। उससे पहले मेरे को बोर्ड पे कुछ नज़र आ रहा है कि Syllabus प्लस PYQs कुछ मेंशन है, तो इसके बारे में भी प्लीज़ आप हमारे व्यूअर्स को एक बार गाइड कर दीजिए।
देखिए वरुण जी, किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने से पहले हमें उसके Syllabus की पूरी जानकारी होनी चाहिए। तो मैं व्यूअर्स से यही कहना चाहूँगा कि जब इस जैसे मैंने आपको टॉपिक्स तो बता दिए, फिर भी आप किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने, चाहे पैट का एग्ज़ाम हो, चाहे भविष्य में कोई भी एग्ज़ाम हो, किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने से पहले हमारा सबसे पहला मोटिव रहता है कि हमें उसका Syllabus की पूरी जानकारी हो। उसके बाद उसमें पर्सन किस प्रकार से आएंगे, पहले किस प्रकार से पर्सन आते रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी एक बार देखने होंगे, जिससे आपको क्वेश्चन का पैटर्न का पता चल जाए। जब आप एग्जाम में बैठें तो आपको कुछ अटपटा ना लगे। जी वरुण।
ओके, सो व्यूअर्स, हमने ये सारी जानकारी ले ली कि हमें किस तरह से आगे बढ़ना है, एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, क्या क्या चीज़ें हमें प्रिपेयर करनी है, किस तरह से हमें Syllabus को गो थ्रू होना है।
अब जो स्टोरी वाला पार्ट आता है, इसको मैंने आपकी तैयारी से रिलेट किया है और बहुत ध्यान से सुनिएगा क्योंकि ये आपके बहुत काम आने वाला है। सो आपने करना क्या है, जब एग्जाम पैटर्न की बात करते हैं तो आपने इंडियन हिस्ट्री पे ध्यान देना है, आपने INM पे ध्यान देना है, ज्योग्राफी पे देना है, इंडियन इकोनॉमी पे देना है, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में भी बात करनी है, जनरल साइंस पे भी फोकस करना है, एलिमेंट्री अरिथमेटिक पे भी करना है, जनरल हिंदी पे भी, जनरल इंग्लिश पे भी, रीजनिंग पे भी, करंट अफेयर्स पे भी, जनरल अवेयरनेस पे भी, हिंदी पैसेजेस पे भी, ग्राफ इंटरप्रिटेशन एंड एनालिसिस पे भी, टेबल इंटरप्रिटेशन एंड एनालिसिस पे भी, इवन Syllabus और PYQs भी चेक करना है। That means आपका बहुत सारा एफर्ट लगेगा। तो बहुत बार क्या होता है आदित्य जी, जब बच्चे प्रिपरेशन करते हैं ना तो वो कहते हैं हमारे पास टाइम बहुत कम है। सो वो क्या करते हैं, बहुत बार अपनी फिजिकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ का ध्यान नहीं रखते। वो कहते हैं कि हम खाना मिस कर देंगे क्योंकि जिससे हमारा वो टाइम वेस्ट ना हो जाए। बट अगर आप देखें तो इतना कुछ प्रिपेयर करने के लिए एफर्ट्स लगेंगे, ठीक है।
बिल्कुल
इसका मतलब मुझे अपनी स्टेबलनेस मेंटेन करनी पड़ेगी। इसको ऐसे एग्जाम्पल से रिलेट करते हैं कि आपको 500 किलोमीटर की जर्नी ट्रेवल करनी है, तो आपने अपनी कार में पेट्रोल डलवाया और उसके बाद आप जर्नी पे चले। तो इसको हम रिलेट करेंगे ऐसे, मान लीजिए इंडियन हिस्ट्री से INM तक एक जर्नी है जो आपने ट्रेवल करनी है, तो यहाँ से यहाँ तक पहुँचेंगे तो पेट्रोल लगेगा, ठीक है।
बिल्कुल
सो इसका मतलब क्या है कि फिर यहाँ से जब और आगे चलेंगे तो और पेट्रोल लगेगा, और करते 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 जैसे आगे बढ़ेंगे तो एक फेस ऐसा आएगा जहाँ पे मुझे और पेट्रोल डलवाना पड़ेगा क्योंकि मुझे आगे जर्नी पे जाना है।
जी वरुण जी,
तो जब कोई बच्चा ये कहता है कि मेरे को अपना फूड भी मैं स्किप करने के लिए तैयार हूँ क्योंकि मैं तैयारी में एंगेज्ड हूँ, तो वो कह रहा है कि मैं कार में पेट्रोल नहीं डलवाऊंगा, उसको धक्के से चलाऊंगा। और क्या होता है, इस वक्त तैयारी के वक्त बच्चे बीमार पड़ जाते हैं और उनका बीच की जो तैयारी है वो 2 महीने की वो बेकार हो जाती है क्योंकि वो पीछे चले जाते हैं। सो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसकी तैयारी करते करते आप पेट्रोल भी डलवाएं कार में। उसका मतलब है कि अपनी डाइट का ध्यान रखें। सो मैं इसको दो भागों में डिवाइड करूंगा, जैसे हमने एग्जाम पैटर्न को दो भागों में डिवाइड किया। पहला भाग आता है आपको अपने खाने का भी ध्यान रखना है, that is your physical health, और साथ साथ अपनी नींद का भी ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आप सोएंगे नहीं तो आप एग्जाम वाले दिन सो जाएंगे और फिर वो सारी तैयारी बेकार हो जाएगी आपकी। सो एक भाग आता है जहां पे आपको अपना फूड का ध्यान रखना है और क्वालिटी ऑफ स्लीप का ध्यान रखना है, जो आपको फिजिकली हेल्दी रखेगा। दूसरी चीज बारी आती है, जो हमारा सेकंड भाग है, वो बात यह है कि जब आपको इतना कुछ प्रिपेयर करना है तो आपको अपने मेंटल हेल्थ का ध्यान रखना पड़ेगा। वो कैसे होगा? वो ऐसे होगा कि एक तो आप जब आप स्टडी करें तो बीच में कुछ ऐसा ब्रेक टाइम निकालें जहां आप अपने अंदर फन ऐड करें। वो फन कैसे हो सकता है? कुछ इंस्पिरेशनल आप पढ़ें या आप अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करें।
बिल्कुल
इस चीज़ को एक बर्डन के रूप में ना ले, आप लर्निंग करें बट साथ साथ एक फन एंजॉयमेंट जो आपको मेंटल रिलैक्सेशन दे वो करना है। इंस्पिरेशनल पढ़ के, कुछ अपनी हॉबी में एंगेज रहकर, वो आपको एक मेंटल स्टेबिलिटी देगा। और साथ साथ उसके अलावा क्या कर सकते हैं, एक डीप ब्रीदिंग जब आप करते हैं तो वो भी आपके मेंटल लेवल को स्ट्रांग रखता है। तो आपने क्या करना है, अपने फिजिकल हेल्थ का ध्यान रखने के लिए आपको डाइट अच्छी रखनी है और साथ साथ क्वालिटी ऑफ स्लीप। और जब अपनी मेंटल हेल्थ की बारी आती है तो आपको अच्छा कुछ पढ़ना है इंस्पिरेशनल, जो आपको बूस्टअप रखे, जो आपको चैलेंजेस से कोप अप करने में स्ट्रांग बनाए, वो आपकी एफिशिएंसी को बढ़ा देगा। आप और एफर्ट के साथ तैयारी करेंगे और साथ साथ डीप ब्रीदिंग करें, वो आपको और रिलैक्सेशन देगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, ये आपको और स्ट्रांग बनाएगा और आप ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने एग्जाम में खुद को पहुंचा पाएंगे। So thank you very much doctor Aditya, एक बार फिर से आपका।
धन्यवाद वरुण जी, आपका भी
और व्यूअर्स, रॉक करिए, मस्त रहिए, अपना अच्छे से ध्यान रखिए और यकीन मानिए आप बहुत स्पेशल हैं। Thank you very much.
धन्यवाद।